नमस्कार दोस्तों, आज के इस खास वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डिफरेंस। अगर फॉर एग्जांपल आपने नया यूट्यूब का चैनल चालू किया है तो आपको जीमेल अकाउंट पुराना यूज़ करना चाहिए कि नया वाला यूज़ करना चाहिए। क्या इंपैक्ट आता है कि अगर आप कोई पुराना जीमेल आईडी यूज़ कर रहे हैं या नया यूज़ कर रहे हैं, उसका क्या फ़र्क पड़ता है? उसका बहुत फ़र्क पड़ता है youtube channel के ऊपर। तो अगर आप नए सब्सक्राइबर हैं, आपने नया youtube channel चालू किया है, तो ज़रूर उसको सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी अहम जानकारी मैं आपको ये दूंगा, जो लोग पास हैं अपने टारगेट के, यानी कि 4000 घंटे का जो watchtime का टारगेट होता है उसके करीब में है, तो आपको क्या-क्या चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए। और अगर आपको एक साल पूरा हो गया जैसा काफ़ी लोग बताते हैं, तो क्या आपका चैनल मोनेटाइज हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, उसके बारे में मैं आपको एग्जैक्ट डिटेल दूंगा विद एग्जाम्पल। तो इस चैनल के साथ में बने रहिएगा। अगर आपने गलती से भी सब्सक्राइब नहीं करा हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको बहुत ही एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन वक्त वक्त पे मिलती रहेंगी मेरे थ्रू। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ उस वक्त कि जैसे कि मैंने चैनल को बनाया था आज से एक साल पहले, तो उसका क्या इंपैक्ट आया। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आप जब जाओगे, आपका जीमेल चैनल ऑलरेडी बन चुका है, तो आप क्या करोगे, आप अबाउट सेक्शन में जाओगे। अबाउट सेक्शन में जिस तरीके से आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने चैनल बनाया था 14 मई 2020 को, यानी कि एक साल पहले मेरा नया अकाउंट है। अब इसका इंपैक्ट क्या था, देखिए जीमेल आपके पास भी काफ़ी सारे पुराने जीमेल अकाउंट पड़े होंगे जिनको आप यूज़ कर सकते हैं, बट मैं आपको राय दूंगा कि उन पुराने जीमेल अकाउंट्स को आप यूज़ ना करें, क्योंकि अगर आप पुराने जीमेल अकाउंट को यूज़ करेंगे तो एक्चुअली में वो जो अकाउंट्स थे वो फंक्शनल नहीं थे, यानी कि उन अकाउंट्स के ऊपर कोई एक्टिविटी आपने नहीं करी, तो उन अकाउंट्स के ऊपर व्यूज़ मिलने के चांसेस बहुत ही कम रहते हैं। अगर आप नया चैनल बनाते हो, फ्रेश चैनल बनाते हो, सिंपल होता है, जीमेल के थ्रू बनता है, जीमेल से और यूट्यूब आपस में लिंक होते हैं। आप अगर नया चैनल बनाते हो तो उसमें व्यूज़ आने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। तो आपको मेरी सलाह यही रहेगी कि अगर आप नया youtube channel चालू कर रहे हो, आपका सपना है 1000 Subscribers पूरे हो, 4000 घंटे का watchtime मिले, वो स्टेप बाय स्टेप होता है, रातों रात नहीं होता है। कोई अगर आपको बोलता है कि 10 मिनट के अंदर आपके 1000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे या एक घंटे, एक दिन के, अब एक दिन में आपके 4000 watchtime हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। उसमें समय लगता है, कंटेंट पर डिपेंड करता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं उनके ऊपर डिपेंड करता है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जहां पे मैं आपको समझाऊंगा कि अगर फॉर एग्जांपल आप 4000 घंटे के पास में हैं, यानी कि आपका watchtime पूरा होने वाला है, आपने काफ़ी मेहनत करी है, बट आपका एक साल का टेन्योर जो होता है वो पूरा होने वाला है, तो इसमें क्या, क्या एल्गोरिथम यूज़ करता है यूट्यूब कि आपका एक साल हो गया तो क्या वो वापस से आपको फ्रेश स्टार्ट करना पड़ेगा, क्या आपको ज़ीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा? तो मैं इन सभी क्वेश्चंस के आपको आंसर देता हूँ इस वीडियो में। तो आप वीडियो में एग्जांपल के तौर पर मैं आपको दिखाता हूँ। मैं आपको अपना चैनल खोल रहा हूँ, तो मैं चैनल के ऊपर गया, यूट्यूब स्टूडियो पे गया। यूट्यूब स्टूडियो में आप देख सकते हैं कि आपको कितना घंटे हो चुके हैं और आपने कब से चालू किया था चैनल, सब कुछ डिटेल आती है वहाँ पे। यूट्यूब स्टूडियो में गया, व्यू मोर पे क्लिक किया, व्यू मोर में क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे watch time in hours आ रहा है। इस watch time पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो मैं लाइफ टाइम पे गया। लाइफ टाइम पे आप देखो कि मैंने तेरह मई से को मेरा एक साल पूरा हो जाएगा चैनल को, और इस फिलहाल फिलहाल अभी तीस अप्रैल है, तो मेरे तीन हज़ार पाँच सौ छप्पन आवर्स पूरे हो चुके हैं। अब इस इसमें किस तरीके से अब अब तेरह मई को तो ऑलरेडी मेरे एक साल हो जाएंगे, तो क्या मुझे जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा? The answer is no, मुझे जीरो से स्टार्ट नहीं करना पड़ेगा। मैं आपको बताता हूं उसका रीजन, किस तरीके से यूट्यूब इसको काउंट करता है, नंबर ऑफ आवर्स को किस तरीके से काउंट करता है। अब यूट्यूब क्या करेगा, जब वो काउंटिंग करेगा तो फॉर एग्जांपल अगर मैं तेरह मई को पूरा नहीं कर पाया, मेरा टारगेट चार हज़ार जो घंटे का है वो अगर पूरा नहीं हो पाया बाई चांस, तो यूट्यूब क्या करेगा, मई 2020 में मेरे केवल पाँच हज़ार पाँच घंटों का ही मेरा watch time आया था, उसको माइनस कर देगा। फिर जून से मेरी काउंटिंग चालू करेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा जून में भी नहीं हुआ तो जून भी माइनस कर देगा। जून में साढ़े चौदह घंटे ही मेरे हुए थे, यानी कि चौदह और पाँच उन्नीस, साढ़े उन्नीस घंटे माइनस करके जो मेरा नंबर हुआ है, यानी कि तीन हज़ार पाँच सौ छप्पन, तीन हज़ार पाँच सौ छप्पन में से साढ़े उन्नीस घंटे वो माइनस करेगा और जुलाई तक का मेरा टारगेट एक्सटेंड हो जाएगा, यानी कि जुलाई तक अगर मैंने कर लिया तो वो काउंटिंग में आ जाएगा, तो मेरे चार हज़ार घंटे भी पूरे हो जाएंगे और मेरा चैनल मोनेटाइज भी हो जाएगा, क्योंकि मेरे ऑलरेडी वन थाउजेंड subscribers पूरे हो चुके हैं, मेरे तीन हज़ार पाँच सौ छप्पन सब्सक्राइबर हैं। सो उम्मीद करता हूं कि आपको इन्फॉर्मेशन लाभदायक लगी होगी। अगर इसी प्रकार के और भी आपके कोई कोई क्वेश्चंस आते हैं तो आप वीडियो में मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उनका ज़रूर आंसर दूंगा। टेक्निकल कोई क्वेरी है आपकी यूट्यूब को लेके या किसी और प्लेटफॉर्म को लेके, आप ज़रूर मुझे कमेंट करिए, मैं आपको आंसर दूंगा। Thank you so much. अपना।